हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आप सभी का अपने YouTube channel law with twins में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे constitution क्या होता है, इसकी definitions क्या है, इसका मीनिंग क्या है। मेरे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं, राजनीतिक विज्ञान के स्टूडेंट हैं, tenth plus one plus two graduation या किसी भी स्टेज की आप ग्रेजुएशन, किसी भी स्टेज की पॉलिटिकल साइंस का अध्ययन कर रहे हैं, ये वीडियो आप वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली हैं। अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं तो constitutional law में आपको constitution का मीनिंग समझने के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। तो आइए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। अगर मैं इस टॉपिक को इंट्रोड्यूस करने की बात करूं, constitution को इंट्रोड्यूस करने की बात करूं, तो बच्चों आप लिखोगे कि हमें पता है कि political science is the study of state and government. Political science किसी स्टडी करती है बच्चों? स्टेट की और गवर्नमेंट की। स्टेट कैसे बनता है? बेसिकली स्टेट चार इसेंशियल एलिमेंट से मिलकर बनता है, जिसमें एक है हमारी पॉपुलेशन, एक है हमारी लैंड, एक है हमारी गवर्नमेंट, एक है हमारा सॉवरेनिटी। ये चार इसेंशियल एलिमेंट जब किसी एंटिटी के पास आ जाते हैं, when an entity acquire और has obtained the four essential elements, that becomes a state. तो जब भी एक एंटिटी स्टेट बनती है तो उस एंटिटी के पास कुछ एक क्वेश्चंस अपने सामने आ जाते हैं। वो कैसे क्वेश्चंस होते हैं? सबसे पहला क्वेश्चन एंटिटी के पास ये होता है कि, कि जो स्टेट है, जो हमारी कंट्री बनी है, जो नई एंटिटी हमारी वर्ल्ड मैप पे आई है, नया देश आज़ाद हुआ है, उसमें गवर्नमेंट कौन सी होगी? क्या पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी, यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी या फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी? देखो फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट बहुत टाइप की होती है, हमने वीडियो बना रखी है, आप उसमें जाके देख सकते हैं। तो कैसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमारे देश में होगी, ये क्वेश्चन पहले राइज होता है। दूसरा क्वेश्चन राइज होता है कि जो ये कंट्री बनी है, जो नया स्टेट बना है, वो अपने सिटीजन्स को क्या फंडामेंटल राइट्स देगी, मौलिक अधिकार देगी? अगर देगी तो वो मौलिक अधिकार कौन-कौन से होंगे? तीसरा क्वेश्चन राइज होता है कि क्या सिटीजन्स को मौलिक अधिकार ही दिए जाएंगे या कोई ड्यूटीज भी दी जाएंगी? क्या कोई ड्यूटीज दी जाएंगी या नहीं दी जाएंगी? चौथा क्वेश्चन राइज होता है उनके पास कि यार जो स्टेट बना दिया, कंट्री बन गई, इस स्टेट की ड्यूटीज क्या-क्या होंगी, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स क्या-क्या होंगे स्टेट के। अर्थात जो स्टेट है जो नया स्टेट वर्ल्ड मैप पे आ गया है उस स्टेट की, अ, स्टेट कुछ प्रिंसिपल्स को ध्यान में रखते हुए काम करेगा। वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स क्या-क्या होंगे, जिन प्रिंसिपल्स को ध्यान में रखते हुए स्टेट को काम करना पड़ेगा। ये भी क्या बनता है, ये भी एक क्वेश्चन राइज होता है स्टेट के सामने। मेरी बात ध्यान सुनना, ये इंट्रोडक्शन में आप सारी बातें लिखोगे। बच्चों अगर आपको सिस्टमेटिक मैनर में मटेरियल चाहिए कि कैसे लिखना है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, हमारे इस नंबर पे नोट्स के लिए। नोट्स पेड हैं पर आपको जो नोट्स मिलेंगे ए वन क्वालिटी के होंगे, अच्छे, अच्छा मटेरियल सिंपल लैंग्वेज में लिखा होगा, आपको इजीली अंडरस्टैंडेबल होंगे। तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पे nine eight one six four nine double two seven six पर मैसेज करिए, नोट्स ले सकते हैं, पर पेड नोट्स होंगे बच्चों। उसके अलावा पांचवा क्वेश्चन राइज होता है कि जुडिशरी का सिस्टम कैसा होगा, एग्जीक्यूटिव का सिस्टम कैसा होगा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कैसे इलेक्ट होंगे, कैसे प्रेसिडेंट इलेक्ट होंगे। बहुत से क्वेश्चन राइज होते हैं एक स्टेट के सामने, एक न्यू एंटिटी के सामने। तो इन सभी बेसिक क्वेश्चंस का जो आंसर देता है, this is called the constitution. What is constitution? Constitution is a document which provides us knowledge about the basic questions that came before the country, like what the government of a country will have, what the fundamental rights will be given to people of the country, what type of duties would be given to the people of the country, would be, uh, imposing on the people of the country, what directive principles would be given to the people of the country, uh, uh, what directive principles will be given to the state. तो ये सारे क्वेश्चन जो है वो अराइज होते हैं किसके समक्ष, कंट्री के समक्ष, और इनका आंसर कौन करता है, ये constitution. तो what is constitution basically? Constitution is a document और set of rules which provides knowledge about the form of government that a country would have, the fundamental rights that a country would give to its citizen, fundamental duties that would be given to a citizen, directive principles that would be given to a state itself, the system of executive, legislature, judiciary and everything. This is basically the constitution. I hope आपको समझ आ रहा होगा। तो ये इंट्रोडक्शन में आप सारी बातें लिखोगे। अब शुरू करते हैं कि constitution का मीनिंग क्या होता है। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हम इसके मीनिंग को भी देख लेते हैं। constitution जो वर्ड है, the word constitution, this is derived from Latin language word constitute, which means to establish. देखिए कुछ बुक्स में कॉन्स्टिट्यूचर भी लिखा हुआ है, कुछ बुक्स में कॉन्स्टिट्यूचर भी लिखा हुआ है, तो दोनों वर्ड्स ठीक है। लतीनी भाषा के, लातीनी या लैटिन लैंग्वेज के वर्ड कॉन्स्टिट्यूट से इसको लिया गया है, जिसका मतलब होता है टू इस्टेब्लिश, कुछ इस्टेब्लिश करना। तो what is constitution basically? Constitution established कुछ रूल्स का समूह है, इस्टेब्लिश्ड कुछ कानूनों का, कुछ फंडामेंटल रूल्स का समूह है जो हमें नॉलेज देता है एक कंट्री के वर्किंग सिस्टम के बारे में। एक कंट्री में गवर्नमेंट कैसी होगी, एक कंट्री में फंडामेंटल राइट्स कैसे होंगे, एक कंट्री में ड्यूटीज क्या होंगी लोगों के ऊपर, directive principles of state policy क्या होगा, <coughs> इन सभी के बारे में जो नॉलेज देने वाला कानून है वो constitution है। constitution एक कंट्री का सुप्रीम लॉ है, एक कंट्री का सुप्रीम लॉ है, सबसे ज़्यादा, अ, ऊपर जिसे ग्रैंड नॉर्म बोला जाता है, सबसे सुप्रीम लॉ है जो हमें बताता है कि कंट्री के बेसिक इंफॉर्मेशन, कंट्री की गवर्नमेंट कैसी होगी, गवर्नमेंट इलेक्ट कैसी होगी, गवर्नमेंट बनेगी कैसे, कितने साल के लिए बनेगी, और, अ, गवर्नमेंट के ऑर्गन्स क्या-क्या होंगे, वो क्या, उनकी पावर्स क्या-क्या होंगी, लोगों के फंडामेंटल राइट्स क्या-क्या होंगे, ड्यूटीज क्या-क्या होंगी, directive principles of state policy क्या-क्या होंगे। तो ये चीज़ें बताने वाला जो डॉक्यूमेंट है वो constitution है। तो what is constitution basically? It is a set of rule. ये एक सेट ऑफ रूल है, ये कुछ रूल्स का समूह है जो हमें बताता है about the form of government that a country will have, about the fundamental of rights that a country would give to its citizen, about the directive principles of state policy that a country would have toward the citizens, that the fundamental duties that a country would give to the citizens. <coughs> ये होता है हमारा constitution. आई होप आपको समझ आ रहा होगा। It, it provides the fundamental rules about the governing of a country, for governing the country basically. तो क्या है constitution? constitution एक डॉक्यूमेंट है, एक डॉक्यूमेंट बोल सकते हो आप इसको। ये एक डॉक्यूमेंट है कि कंट्री को गवर्न कैसे करना है इसके बारे में जो बताता है। ये डॉक्यूमेंट है, आप डॉक्यूमेंट बोल लो, ये रूल्स है, ये सेट ऑफ रूल्स है, फंडामेंटल रूल्स है। This is about the constitution. I hope आपको समझ आ रहा हो constitution क्या है। अब हम देख लेते हैं कि इसकी definitions वेरियस स्कॉलर्स ने क्या-क्या दी हैं। तो स्टूडेंट्स, अब मैं टर्म constitution की definitions की बात करूं तो डिफरेंट स्कॉलर्स ने डिफरेंट वे में इसको डिफाइन करने की कोशिश करी है। तो एक एक करके कुछ definitions देखते हैं। सबसे पहले अकॉर्डिंग टू गैटल, कुछ लोग इसको जीटल भी प्रोनाउंस करते हैं पर गैटल ही प्रोनाउंस कर रहा हूं मैं इसको, G E double T E double L. Gettel क्या बोलते हैं कि constitution क्या है? The fundamental principle that determine the form of government, form of a state are called constitution. क्या लिखा हुआ है? The fundamental principle that determine the form of state. एक स्टेट की फॉर्म क्या होगी, कंट्री कैसी होगी, यूनिटरी होगी, फेडरल होगी, पार्लियामेंटेरियन होगी, कैसा एक स्टेट होगा, उसका जो फॉर्म कैसी होगी, ये कौन बताता है हमें? ये कौन बताता है? ये constitution ही बताता है। एक constitution क्या है, क्या गेटल क्या बोलना चाहते हैं? constitution एक ऐसा डॉक्यूमेंट है, constitution एक ऐसा सेट ऑफ रूल्स है जो हमें बताता है कि एक कंट्री कैसी होगी, कंट्री का नेचर क्या होगा, स्टेट का नेचर क्या होगा। बच्चों देखो, अब इंडियन constitution है तो वो इंडिया का नेचर बता देता है, ये मिक्सचर है यूनिटरी का और फेडरल का। वैसे किसी भी कंट्री का constitution, गैटल यही बोलना चाहते हैं कि किसी भी कंट्री का constitution हमें उस कंट्री का नेचर बता देता है।
सेकंड, अगर एरिस्टोटल की बात करें, एरिस्टोटल जिसे फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस भी बोला जाता है, अरस्तु हिंदी में बोलते हैं, वो क्या बोलते हैं? Constitution is the, the way of life that a state has chosen for itself. एक कंट्री ने अपने लिए जो वे ऑफ लाइफ चूज किया है वो constitution बताता है। कैसे वे ऑफ लाइफ चूज किया है कि जो स्टेट है उसमें गवर्नमेंट कैसी होगी, फंडामेंटल राइट्स क्या होंगे, ड्यूटीज क्या होंगी, जो डॉक्यूमेंट हमें ये बताता है, जो डॉक्यूमेंट हमें नॉलेज देता है कि स्टेट ने क्या वे ऑफ लाइफ अपने लिए चूज किया है, वो constitution है एज पर एरिस्टोटल। आई होप आपको डेफिनेशन समझ आ रही होंगी। ऑस्टिन, ऑस्टिन बहुत ही बड़े स्कॉलर हैं जिन्होंने कमांड थ्योरी भी दी हुई है, आपको पता है, ज्यूरिस्प्रूडेंस के बहुत बड़े महान एक स्कॉलर हैं। ऑस्टिन क्या मानते हैं, constitution क्या करता है, it fixes the structure of the supreme government. एक देश में गवर्नमेंट तो होती है, देश को चलाने वाली, स्टेट को चलाने वाली गवर्नमेंट तो होती होती है ना। स्टेट तो एक अब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट है, खुद कुछ नहीं कर सकता, उसके बिहाफ में काम गवर्नमेंट करती है। तो एक स्टेट की गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर क्या होगा वो कौन बताता है, वो constitution बताता है। Constitution basically fixes the structure of the government of a state, ये हमारे ऑस्टिन बोलना चाहते हैं। अगर डाइसी की बात करूं, प्रोफेसर डाइसी जिन्होंने रूल ऑफ लॉ का कंसेप्ट दिया था, इंग्लैंड के बड़े ही प्रसिद्ध एक स्कॉलर रहे हैं। डाइसी क्या बोलना चाहते हैं, जो constitution है it is the product of all those rules which affect the sovereignty of a state. Dicey क्या बोलना चाहते हैं कि constitution एक कंट्री, एक कंट्री की सॉवरेनिटी को जो इफेक्ट करता है उन रूल्स का पूरा का पूरा प्रोडक्ट है। It is a product of all those rules which affect the sovereignty of state. एक स्टेट की सॉवरेनिटी के बारे में कौन बताता है, constitution बताता है। उसको अफेक्ट कौन करता है, कैसे किया जाएगा, constitution बताता है। ये डाइसी बोलना चाहते हैं। ये तो चार definitions हुई बच्चों, इसके अलावा कुछ definitions और भी हैं जो मैंने अपने नोट्स में लिखी हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए सिंपल लैंग्वेज में आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। नोट्स पेड रहेंगे, मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको, लेकिन कॉस्ट काफ़ी जेन्युइन रहेगी। तो क्या, अ, डेफिनेशन है देखिए। केसी वीरे, केसी वीरे एक स्कॉलर हैं जिन्होंने बोला था कि constitution, जो इंडिया का constitution है वो मिक्सचर है फेडरल और यूनिटरी का, it is quasi federal basically, ऐसा बोलता उन्होंने इंडियन constitution के बारे में। ये क्या बोलते हैं कि constitution is that body of rules which regulates the ends for which and the organs through which the government is exercised, government power is exercised. तो क्या बोलना चाहते हैं केसी वीरे कि it is a body of rules, ये रूल्स की बॉडी है जो रेगुलेट करती है, which regulates the ends for which and the organs through which the government power is exercised. मतलब ये बोलना चाहते हैं कि constitution एक ऐसी रूल्स की बॉडी है जो हमें बताती है गवर्नमेंट के ऑर्गन्स क्या क्या होंगे और गवर्नमेंट के ऑर्गन्स की पावर क्या क्या होगी। बेसिकली ये यही बोलना चाहते हैं। एक आर एन गिलक्राइस्ट है, Gilchrist, G I L C H R A S T, Gilchrist क्या बोल, बोलते हैं constitution को लेके, the constitution of a state is that body of rules and laws written or unwritten which determines the organization of government and the general principles on which these powers are to be exercised. बिल्कुल सिंपल बात लिखी है। गिलक्राइस्ट क्या बोलना चाहते हैं कि constitution कुछ रूल्स का समूह है जो रिटर्न भी हो सकते हैं, अनरिटन भी हो सकते हैं, जो एक देश की गवर्नमेंट का क्या ऑर्गेनाइजेशन होगा उसके बारे में बताते हैं, जनरल प्रिंसिपल्स क्या होंगे गवर्नमेंट के फंक्शन करने के उसके बारे में बताते हैं, पावर्स क्या होंगी गवर्नमेंट की उसके बारे में बताते हैं। तो बच्चों आज के लेक्चर में हमने क्या समझा, हमने देखा constitution क्या होता है, फिर हमने देखा उसकी मीनिंग, इसकी डेफिनेशन। इन सबको पढ़ने के बाद हमें इतना पता चल गया कि constitution एक कंट्री का सबसे सुप्रीम लॉ होता है। constitution रिटर्न भी हो सकता है, अनरिटन भी हो सकता है। constitution बॉडी ऑफ रूल्स है जो हमें एक देश की गवर्निंग के बारे में बताता है, वर्किंग के बारे में बताता है, जो बताता है कि एक कंट्री वर्क कैसे करेगी, काम कैसे करेगी। constitution ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कंट्री में कैसी गवर्नमेंट होगी इसके बारे में बताता है।
सर आप चाहते हैं लाइव वाली वीडियो को वो जहाँ से आप जारी रखने का ऑप्शन आ रहा है वहाँ पर जाओ।
constitution ऐसा डॉक्यूमेंट है जो हमें उस कंट्री के लोगों को क्या फंडामेंटल राइट्स मिलेंगे इसके बारे में बताता है।
आपको मैंने है और मैं आपको बताता हूँ से देखना है कहाँ आपने।
constitution एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो हमें बताता है कि कंट्री में लोगों को फंडामेंटल ड्यूटीज क्या मिलेंगी। constitution ऐसा डॉक्यूमेंट है जो बताता है कि जो देश है, जो कंट्री है, उसकी क्या क्या डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स होंगे, ड्यूटीज बनेंगी कंट्रीज के लोगों के प्रति। This is basically the constitution. तो बच्चों अब अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि एक constitution की इसेंशियल फीचर्स क्या-क्या होती हैं, और बाकी भी अब हमने constitution पढ़ना शुरू कर दिया है, हम लगातार पढ़ते जाएंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और साथ ही मैं आपको बता दूं, अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, आपको constitution अच्छे से समझना है, सीखना है, आपको भारत का संविधान पूरा जानना है अच्छे से, तो आप, आप हमारे पेड लेक्चर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं केवल भारत का संविधान बल्कि कोई भी लॉ का सब्जेक्ट है, C P C, C R P C, I P C, evidence या torts, administrative law, property law या हिंदू लॉ, मुस्लिम लॉ, कोई भी लॉ, आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करके उसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। रिवीजन लेक्चर की कॉस्ट क्या रहेगी, रेगुलर लेक्चर की कॉस्ट क्या रहेगी, आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं।